पुनर्वसु नक्षत्र में साम 7 बजे तक चलते रहेंगे तर पुनर्वसु नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे पुनर्वसु नक्षत्र के जन्मे जातक सुन्दर, सुशील, लोकप्रिय, धनी और सांत विचाधारा के होते हैं ये तिब्र बुद्धी वाले अच्छी अस्मरण सक्ती वाले तथा दूर ब्रिष्टि कौन रखने वाले होते हैं भौते के च्छाव से परिपूर्ण सटीक पुर्वा नुमान लगाने वाले व्यावारिक और खुश मिजाज भी होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा प्रियास्पति, बुद्ध और चंद्रमा की इस्थिति अनकूल रही तो पूर्ण सफल होंगे चंद्रमा आज दिन में पहुने दो बज़े तक निथुन रासी में चलते रहेंगे तर पस्चात करक रासी में प्रवेश कर जाएंगे जो की चंद्रमा की अपनी रासी है मेश रासी वाले जात्कों के लिए इच्छा सक्ति और प्रवल आत्मिश्वास कार जोजनाओं को सफल बनाएंगे धन लाव मन मुताविक बना रहेगा और सासन सत्ताव अधिकारियों का सहयोग जारी रहेगा सरकारी काम काज पूरे होंगे और साजेदारी के कामों में सफलता मिलेगी मगर कुछ मामलों में मानसिक दबाओ और घर ग्रियस्ति के प्रती चिंता का संकेत मिलता है अपने सामान के प्रदी सावधानी अप्यक्षित है, चोरी होने या गायव होने का अंदेशा बनता है हाला कि नीजी निवेश, वाहन और प्रापर्टी के मामले में आज का दिन अन्पूल रहेगा मा के स्वास्त में सुधार और सहयोग संभावित है विद्याथियों के लिए आज का दिन सफलता दाइक सिद्ध होगा और प्रयास पूरे होंगे ब्रिश राशिके जात्कों के लिए धन संबंदी मामलों में लाव और घर ग्रिहस्ती संबंदी निवेश के बिशे में गंभीरता बढ़ेगी कारी ओजनाओं को सफल तरीके से लागू करेंगे मगर कुछ मामलों में कारी ओजनाओं की रुकावट का संकेत भी मिलता है हलाकि आपका उर्जा अस्तर हर काम को निप्टाने के लिए सक्षम होगा और आर्थिक लाव की इस्तिती मन मुताविक बनी रहेगी चंद्रमा के साथ सूर की यूती दो पहर तक आपकी सक्रियता और अत्ततपर्ता को बढ़ाने वाला होगा जिससे रचनात्मक प्रयासों में सफलता मिलेगी मगर निर्णे लेने में सावधानी अपेक्षित है और स्वास सम्मंदी आवसर सावधानी भी बनाए रखें बध्यातियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा प्रयास करें सफलता मिलेगी और वयवाही प्रस्ताव फलीबूत होंगे मिथोन रासे वाले जात्कों के लिए दचनात्मक सक्रिटा में विद्धी ओगी, ग्रिहोपयोगी वस्तुव में निवेश होगा और पारिवारी प्रेरणा बनी रहेगी कार्योजनाओं में सहयोग मिलता रहेगा सरकारी कामकाज पूरे होंगे मगर साजेदारी के कामों में रुकावट की संभावना बनती है सूर्य और चंद्रमा आपकी राशी पर दो पहत तक बने रहेंगे आठिक लाव मन मुताबिक मिलता रहेगा और नई कार्योजनाओं की शुरुवात संभाव है मगर कुछ मामलों में भ्रह्म की इस्तिती भी संभावित है और लेन देन में सावधानी रखनी चाहिए विद्याथियों के लिए आज का दिन अनकूल है अध्याना ध्यापन में सफलता मिलेगी और खुशी मासूस होगी करक राशी के जात्कों के लिए रचनात्मक सक्रियता बनी रहेगी और नेतित करने की छमता का विकास होगा और अनावस्य खर्च अंचाही यात्रा भी संभावित है विभागिय करमचारीों से सहयोग और कार्ययोजिनाव में सफलता मिलेगी वैवारीक वक्ष शक्री रहेगा और नई कार्ययोजिनाव के प्रस्ताव लागू करेंगे आर्थिक लावकी इस्थितीमन मुताफिक बनी रहेगी और स्वास संबन्धी जटिलताओं में कमी आएगी कुछ नई जिम्मेदारियों को पूरा करना पड़ेगा विद्यार्थियों के लिए आज का दिन मेहनत वाला होगा अध्यान अध्यापन में अभ्यास जारी रखें सफल रहेंगे और वयवाहिक प्रस्ताव खलीफूत होंगे सिंग राशी के जात्कों के लिए आर्थिक लाव की इस्तिती मन मुताबिक बनी रहेगी और ब्यावसाई की योजनाओं में विक्यास होगा सासर सताव अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा और नई कार्योजनाओं को लागू करने में मदद मिलेगी मित्रों और इस्तेदारों से भी लाब संभव है और आज की साजेदारी सफल रहेगी मगर दोपहर बाद नकारात्मक विचारों वाले दर्टियों से दूर रहे कुछ मामलों में धन, खर्ष, मानसिक तनाव, ग्रियोपयोगी, वस्तूओं में विध्धी और अनावस्यक यात्राओं का संकेत मिलता है विध्यातियों के लिए आज का दिन सहयोगी है, शिक्षा प्रत्योगिता में सफलता संभावित है कन्या राशिके जात्कों के लिए कारिष्यत में विकास और नई कार्योजनाओं की उपलब्धी का योग बनता है आर्थिक सहयोग बना रहेगा और मित्रों और संबन्धियों से सकारात्म प्रेरणा मिलती रहेगी भागेवस काम अच्छे होंगे और आत्मिश्वास में विद्धी होगी मगर कुछ मामलों में भ्रहमात्म के स्थिति और आयसंबंदी संसाधनों में रुकावट का संकियत भी मिलता है हालकी अधिकारीओं का सहयोग और उनकी प्रेरणा बनी रहेगी और अपने बुद्धी कौसर से उसका हल निकालने में सफल रहेगे निद्याथियों के लिए आज का दिन सामानी रहेगा अध्यान अध्यापन में प्रयास जारी रखें और वायवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा तुला राशी के जात्कों के चल रहे कारियोजनाओं में विकास होगा रुके हुए काम पूरे होंगे और नीजी निवेश के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा धार्मिक भावना में बृध्धियोगी और सरकारी कामों में सहयोग मिलेगा रचनात्मक प्रयास तार्थक होंगे नई कार्योजनाओं के प्रस्ताव संभावित हैं और आर्थिक लाव मन मुताविक मिलता जाएगा मगर कुछ ही ओजनाओं के रुकावट का संकेत भी मिलता है और कुछ ही ओजनाओं सफलता पूर्वक पूरी होंगी राजनीतिक व्यक्तियों से मुलाकात और सरकारी सहयोग कायम रहेगा विद्यातियों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा सिच्छा प्रत जोगिता में सफलता संभावित है पिता के स्वास की चिंता और व्यावसाइक सावधानी अपयक्चित है ब्रिष्चिक राजिके जात्कों के लिए स्वास संभन्दी सावधानी रखनी चाहिए चंद्रमा राहु की यूती आपके भागे भाव में बनने से मानसिक दुष्चिंता और नकारात्मक सोच बनी रहेगी कुछ मामले लंबित हो सकते हैं मगर साजेदारी के प्रस्ताव लागदायक सिद्ध होंगे पारिवारिक दायत की पूर्ती होगी नई कार्योजनाओं के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा छोटी यात्रा और देव दर्शन के योग बनते हैं संतान संबंदी मामलों में खर्च का संकेत मिलता है और वयवाहिक मामलों में रचनात्म प्रयास राथक होंगे विद्यातियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा और सिक्षा प्रत्योगितां में सफलता संभावीत है धनु राशिके जात्कों के लिए कारिक्षट की सक्रियता बनी रहेगी और मानसिक संतुष्टी महसूस होगी साजेदारी के नए प्रस्ताव सामने आएंगी और योजनाये फलिभूत होगी सरकारी कामकाज में लाह मिलेगा और स्यक्षटी कारियों में सफलता संभावित है परिश्रम की प्रवृत्ती बरकरार रहेगी मगर स्वास संबंदी सावधानिया रखनी चाहिए बुद्ध चंद्रमा राहु की यूती आठवे घर में नकारात्मक विचारों को जन्म देगी ब्यावसाई के अर्चने और निर्णे लेने की छमता प्रवावित हो सकती है मगर साजेदारी लावधायक रहेगी संतान संबंदी मामलों में सफलता मिलेगी और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा मकर राशिके जात्कों को धैर और सावधानी रखनी चाहिए राहु बुद्ध बचंद्रमा का योग आपके सातमे भाव में बन रहा है मानसिक दबाओ, कारे छमता में रास और भ्रमात्मक की स्तिती का संकेत मिलता है ठोस और महत्पुर्णेड़े सावधानी पुर्वक सोच समझ कर लेना चाहिए हाला कि विभागी अधिकारियों का सहयोग और सकारात्मक प्रेरणा बनी रहेगी और काम करने में मन लगेगा सामाजिक प्रतिष्ठा में बिध्धी, परिवार में खुशी और साजेदारी लावदायक रहेगी संतान संबंदी मामलों में आदमिश्वास बढ़ेगा और आर्थिक लाव में सहयोग मिलेगा सिक्षा प्रत्योगिता में सफलता मिलेगी और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा कुम्भरासिके जात्कों के लिए प्रबल डिढ़ इच्छा सक्ती बनी रहेगी और कारेच्छत में बिस्तार होगा नई कारियोजिनाओं के प्रस्ताव लागू होंगे और आप मिश्वास में विद्धी होगी सरकारी कामकाज में साजेदारी सफल रहेगी और आर्थिक लाव मन मुटाविक मिलता रहेगा पारिवारिक ट्यरणा बनी रहेगी मगर स्वास संबंधी जटिलताएं संभावित हैं राहु गुद्ध और चंद्रमा की यूती शारिरिक और मानसिक अस्तर को प्रभावित कर सकती है साथ है मंगल केदु का संबंध विवादित मामलों को बढ़ाने का संकेत करता है आपकी कारे उर्जा और आत्मिश्वास प्रभावित हो सकता है मगर राहु बुद्ध चंद्रमा के पांचने घर में होने की वजह से पहले की चली जा रही और जनाव में गती आएगी साजहदारी में लाव मिलेगा और कारे छमता बढ़ेगी धैर और सायम से काम लेते हुए रचनात्मक प्रयास जारी रखें साजह जारी और नीजी निवेश के लिए आज का दिन अन्पूल रहेगा आठिक छेत्र में सहयोग जारी है मगर स्वास संबंदी सावधानिया भी रखनी चाहिए विद्याथियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा सिच्छा प्रत्योगिता में अभ्यास जारी रखें और वैवाहिक मामले फलिगूत होंगे आज के लिए बस इतना ही कल फिर्मी लेंगे ओम नमाश्रिवाय